आपने CPU स्टार्ट किया, लेकिन स्टार्टिंग के लिए 5-6 मिनिट लग रहा है, Windows लोड होने के लिए, desktop के आइकॉंस आने के लिए 5-6 मिनिट, monitor का जो है, color बदल रहा है, जैसे मैं अभी आप पे ये दिखा रहा हूँ, आपको कि यार, ये monitor का color यहां पे बदल रहा है, इसक में आपको direct hard disk की तरफ बढ़ना है, जिया, दोस्तों, आज का वीडियो computer user के लिए खास होने हो ला है, अब ये वीडियो मैं क्यों shoot कर रहा हूँ, इसका reason पहले मैं बता देता हूँ, आज सुबह मैं जब मेरे computer को start कर रहा था, मैंने power बटन प्रेस किया, तो मैंने देखा पहर उसमें power ही नहीं आ रहा था, मतलब computer start ही नहीं हो रहा था, तो मैंने इसे कैसे ठीक क्या होगा, ये आप ज़रूर जानना चाहेंगे, ये भी मैं बताऊंगा, और साथी में मैं ऐसे 10 अलग-अलग troubleshooting के मेतर बताऊंगा, कि अगर आपका computer बंद हो गया है, display नहीं आ रह या फिर आपके system से beep sound आ रहा है, तो ऐसे condition में आप क्या करोगे, ऐसे 10 अलग-अलग condition में आपको बताने वाला हूँ, अब देखो, generally होता क्या है, अगर आपका system बंद हो गया है, आप computer user, computer operator हो, तो आप क्या करते हो, phone उटाते हो, hardware वाले को number मिलाते हो, और उसे बुला लेत क्या करते हैं, computer का basic troubleshooting कैसे करते हैं, और दस ऐसे troubleshooting जिसका idea आपको होना चाहिए, right, मैं सतिश complete technology channel पर आप सभी का सौकत करता हूँ, चलिए, शूक करते हैं condition number one, condition number one यह है कि आपने आपके CPU का button प्रेस कर दिया और वहाँ पे कुछ भी नहीं दिखाए दिया, मतलब CPU के power button में ना power आ रही है, ना CPU स्टार्ट हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है, तो ऐसे condition में क्या करना चाहिए, ऐसे condition में सबसे पहले आपके computer में power आ रहा है की नह करना चाहिए, यानि कि आपको power cable चेक करना चाहिए, जो आपके SNPS को लगा हुआ है, right, सबसे पहले power cable टेस्ट कीजिए, power cable टेस्ट करने के लिए आपके पास टेस्टर होना चाहिए, टेस्टर की मदद से आप चेक कर सकते कि उसमें power आ रहा है की नहीं आ रहा है, okay, power cable आपन चेक कर लिया, power cable प्रॉपर है, अब आपको चेक करना क्या चाहिए, पहले तो आपने power चेक कर लिया, power आ रहा है की नहीं आ रहा है, power आ रहा है SMPS के अंदर, अब SMPS वर्क कर रहा है, या आपको चेक करना चाहिए, तब ही आपको solution पता चल जाएगा इसका दीरी दीर, right, तो अब ही आप SMPS चेक कर रहा हो, तो SMPS चेक करते समय आपको green और black wire शॉट करनी होती है, यह मैंने और वीडियो बना इसकी आपर आई बटन में लिंक देता हूँ, डीटेल वीडियो बना है कि SMPS चल रहा है की नहीं चल रहा है, वो कैसे आप चेक कर सकते आपकी computer में, power supply जिसे अब भी आप computer खुद से repair करना चाहते है, तो यह troubleshooting step आपको हमेशे आद रखना है, क्योंकि generally हम क्या करते है, directly CPU खोल देते, CPU खोल लेकी ज़रूद नहीं रहती है, power button प्रेस करने के बाद light नहीं आ रही, तो पहले power cable चेक करो, फिर SMPS, बाद में CPU खोलो और SMPS चेक कर लो, SMPS में power आ रही है, power cable प्रॉपर है, SMPS में power आ रही है, अब आपको जाना है motherboard के पर, जहाँ पे आपका ATX pin लगता है, जो SMPS पावर आता है, वो motherboard पे जहाँ पे लगता है, उसे निकाल कर आपको लगाना चाहिए, और इसके बाद भी, अगर यहाँ पे इसमें problem troubleshoot नहीं हुआ, तो आपको फिर motherboard चीप लेवल वाले के पास देना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पे power इन नहीं हो रहा है, याने कि वहाँ पे कुछ तो चीप लेवल का problem है, पहला solution मैंने आपको बदा दिया, कि बाई, CPU का button प्रेस करने के पाद पावर नहीं आया, तो क्या करना चाहिए, condition 2 की तरब बढ़ते हैं, अब condition 2 में आपने CPU का button स्टार्ट कर दिया, उस टाइम पे वहाँ पे light लग गई, CPU के अंदर fan है, वो भी घूमने लग गया, और SMPS का fan भी घूम रहा है, तो अभी इसका मतलब यह है कि आपका CPU तो स्टार्ट हो रहा है, लेकिन स्क्रीन के उपर कुछ भी नहीं दिखाए दे रहा है, कुछ भी नहीं, तो ऐसे case में सबसे पहले आपको चेक करना क्या चाहिए, आपको अपका computer खोलना चाहिए और उसमें RAM आपको निकाल के चेक करना चाहिए, रैम को निकालना है, उसे clean करना है, एरेजर से, रैम को एरेजर से clean करने के उ अगर अगर अपने मेरा कोर्स नहीं देखा है, तो देख लेना, मतलब वो कोर्स एक्चुली पेड है, लेकिन सटपरिकर के साथ वो कोर्स आपके लिए अवैलेबल है, डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते है, प्रीमियम कोर्स और काफी एडवांस लेवल का कोर्स है, हा अगर डिस्प्ले आगए तो नहीं आया, तो आपको CPU डिटेच करना है, निकालना है, वीडियो मैंने अल्रेडी बनाया, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक उसका छोड़ देता हूं, तो CPU निकाल लेना है, CPU निकालने के बाद CPU थोड़ा सा हीट्शिंक वगएरा solution लगा कि वापीस उसे attach कर देना है, और इसके बाद भी display नहीं आ रहा है, तो आपको motherboard clean कर लेना है, और ये तीनों भी चीजे करने के बाद display नहीं आ रहा है, तो फिर cheap level का काम हो गया, तो आपके area में जो cheap level का का काम करते हैं, उनको आप अपना motherboard दे स किया, और इस बार CPU के अंदर से आवाज आ रही है, बीप, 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 ऐसी आवाज आएगी, और कोई आवाज नहीं आती CPU से, बता रहा हो, तो ऐसी आवाज बार बार आ रहे है, तो आपको समझ जाना है कि एक इशू है, वो है RAM का इशू, तो आपको RAM को निकालना है, clean करना है, लगाना है, और फिर से बीप, वैसी आ रहा है, तो RAM हटा देना है, दूसरी RAM लगाना कि देखना है, मतलब सेम DDR2 है तो DDR2, DDR3 है तो DDR3, राम के उपर लिखा रहता है, वो RAM आपको दुबारा वैसी दूसरी RAM लगा कि चेक करना है, ये RAM का ट्रबल शूटिंग है, ये कंडिशन आपको याद रखनी है, तो तीसरी कंडिशन क्लियर, अब चोथी कंडिशन की तरब बढ़ते हैं, अब चोथी कंडिशन जो कि मेरे एक स्टूटन ने भी मेरे साथ शेयर की थी, मैं आपको वीडियो भी दिखाना चाहूंगा, इस वीडियो में आप देख सकते कि बेर यहां पे Biosか जो हाना रिडिंग आ रहा है, आगे Windows लूड नहीं हो रहा है, CPU स्टार्ट हो रहा है, मोनिटर पे कुछ ब्लैक स्क्रिन पे कुछ टेक्स्ट दिखाई दे रहा है, और आगे Windows नहीं लूड हो रहा है, डेक्ष्टॉप नहीं दिखाई दे रहा है, तो ऐसे इसे केस में क्या solution होगा ऐसे केस में आपको RAM clean करना है RAM को हाती नहीं लगाना है ना आपको CPU को clean करना है ना motherboard को निकालना है कुछ नहीं करना है ऐसे केस में आपको direct hard disk की तरफ बढ़ना है जियां आप computer को खोलो hard disk की cables जो होती ना एक power cable रहती एक SATA cable रहती आपको सामने मैं दिखाता हूँ SATA cable और power cable इन दोनों को निकालो इन दोनों को निकाल के दुबारा लगाओ और try करो कि देखो फिर से windows लोड हो रहा है कि नहीं हो रहा है अगर windows फिर भी लोड नहीं हो रहा है तो समझ जाना कि यह cable प्रॉपर लगी हुई है यह cable प्रॉपर लगी हुई है प्रॉबलम कहां पे cable में नहीं है केबल में प्रॉबलम तो किसमें हो सकता है Windows के अंदर विंडोज इंस्टॉल है उसमें प्रॉफलम में आपको विंडोज को रिंस्टॉल करना पड़ेगा Windows की फाइल करफ्ट हो गई रहेगी Windows अगर करफ्ट है तो आपके computer में display तो आएगा आपके monitor पे DOS की screen दिखाए देगी ब्लैक स्क्रीन पे white text आएगे उसे हम DOS का जो लोडिंग रहता ना पहले BIOS लोडिंग बोलते बिसिकली तो BIOS लोडिंग होगा लेकिन BIOS के आगे Windows नहीं आएगा और Windows इसलिए नहीं आ रहा है क्योंकि वो corrupt हो चुका रहेगा या फिर hard disk की पीन ब्लूज होई रहेगी तो यह दो ही चीज़े है यह दो ही solution आपको याद रखने है और इसकी तरफ ही बढ़ना है नहीं तो आप RAM बदलोगे फिर motherboard क्लीन कर यह सब चीज़े करनी नहीं है क्योंकि सब कु चालू है motherboard CPU चालो है आपका CPU on हो रहा है इसलिए तो display आ रहा है RAM भी चालो इसलिए तो display आ रहा है motherboard चालो इसलिए तो display आ रहा है याद रखिए यह चीज़ hard disk की तरफ जाना है और windows को आपको रिंस्टॉल करना पड़ेगा यह दो मैंने solutions बता है अब बढ़ते पाच्वे कंडिशन की तरफ अब पाच्वे कंडिशन ऐसे कि आपने CPU स्टार्ट किया सब कुछ स्टार्ट हो गया Windows भी लोड गया desktop भी दिख रहा है और अचनक एक मिनिट के बाद आपका computer बंद हो रहा है एक मिनिट के बाद आपका computer बंद हो रहा है तो वो जो heat sink है, वो properly CPU के साथ attached नहीं है, अगर वो attach होते हीट वो खीच लेगा, मतलब CPU की जो heat है वो खीच लेगा और fan से वो cool कर देगा उसे, लेकिन वो proper attach नहीं होता है, या heat sink solution जो होता है वो properly उसके उपर लगाया हुआ नहीं है, तो वो आपको लगाना है CPU को proper tight pack कर देना अंधर, CPU के लोग भी delay हो सकते हैं, तो वो उस case में क्या होता है, CPU गरम होता है और एक मिनिट के बाद बंद होता है, तो अगर आपका CPU एक मिनिट के बाद बंद हो रहा है, तो ये आपको चीज करनी पड़ेगी, याद रखिए, करना क्या है, CPU के उपर लगा हुआ फैन है, या फिर heat shrink है, वो प्रॉपरली लगा हुआ रहना चाहिए, कंडिशन नमबर पाच के बाद, कंडिशन नमबर चे के तरफ बढ़ते हैं, कंडिशन नमबर चे में ऐसा है कि आपने CPU स्टार्ट किया, लेकिन स्टार्टिंग के लिए पाच से छे मिनिट लग रहा है, विन्ड प्रॉपरली लोड नहीं हो रही है, इसका रीजन ही होता है, कि आपने उसे बहुत सारा काम दे दिया है, बहुत सरी खीचड़ी कर दी उसमें, रैट सिस्टम ड्राइव में, तो आपको ऐसे केस में Windows को रीइंस्टॉल करना ही आच्छा रहेगा, रीइंस्टॉल करेंगे त जो सारी सिस्टम पाहिल प्रॉपरली आरेंज हो जाती है, लेकिन रीइंस्टॉल करते समय आपको आपके जो लाइसन वर्जन के सॉप्ट्वे से उसके लाइसन की अलग सा हो नीची आपके बस निकाल के रखनी है, और उसके बाद आप इसे रीइंस्टॉल कीजिए, में इसका प्री वीडियो भी अवैलेबल है, अगर आप प्री में देखना चाहते है तो प्री भी देख लीजे, बस हाडवेर कोर्स में कुछ एक्स्ट्रा चीज़े सीखने मिलेगी, और सट अभीड भी मिलेगा, फिलाल तो छटी नंबर केस क्या होती है, मैंने आपको बत बाकि CPU में कुछ प्राब्लम नहीं, बहुत सरे लोग कहते हैं कि CPU में कुछ प्राब्लम हो चुका है, नहीं CPU में नहीं, यह जो वीजीय केबल रहेते हैं, जो मैं आपको स्क्रीन के पर दिखा रहा हूँ, इसे आपको बदलना होगा अगर आपके मॉनिटर के कलर बदल रहा हैं, लेकिन यह कुछ यह पुराना मॉनिटर है, तो उसमें यह इश्यू आ रहा है, तो मैंने आपको दिखा दिया, ऐसा इश्यू अगर आपके साथ है, तो यह चीज कर लो, कंडिशन नमबर 8 की तरफ बढ़ते हैं, आपके laptop से beep sound आ रहा है, laptop start करते ही, या फिर laptop start हो गया और अभी दिखा ही दे रहा है कि कोई keyboard की एक key press, long press है, वो press हो रही है, हो रही है, तो इसका मतलब यह है कि आपको laptop का keyboard बदलना है, जो keypad है, basically laptop का, उसमें moisture आ गया है, याद रखिए, अगर उसमें moisture आता है, तो आपको ऐसे कि इसमें laptop का keypad बदलना होता है, देखिए, अग अपनी का, वही brand का, लेकिन market से अगर आप लोगे तो 600-700 रुपए में भी keypad पूरा replace होके मिल जाता है, अगर आप अपने laptop का keypad बदलना चाहते हैं, और ऐसा नहीं करना चाहते हैं, तो आप उस keypad को detach कर सकते हैं, laptop की keypad को, और detach करके दूसरा USB keyboard लगा सकते हैं, आपकी land card में land cable लगा दिया, जैसे कि मैं screen के उपर दिखा रहा हूँ, land cable अपने यहां पर लगा दिया, लेकिन फिर भी computer में internet connect नहीं हो रहा है, आपको ये cross sign दिखा रहा है, इस तरह का, जैसे मैं screen पर दिखा रहा हूँ, तो इसका मतलब यह है कि आपके computer में network driver install नहीं है, आपको motherboard को support होंगे वो आप install कर सकते है, या फिर motherboard जब आपने खरीदा है, computer जब खरीदा, तो उसके साथ एक driver की CD मिलती है, उसे आप reinstall कर सकते है, तब जाकि वो land cable लगाने से फाइदा होगा, याद रखिए, यह जद तक problems computer में आते है, इसलिए मैंने आपके साथ share कर दिया, condition number 10, यह बहुत ही simple सी condition है, आपने CPU का बटन स्टार्ट कर दे हो, और CPU के अंदर से noise आ रहे है, तो यह noise कुछ और नहीं है, अंदर drill machine नहीं चल रहा है, अंदर जो fan है, उसके अंदर आपके, जो motherboard पावर सप्लाई जिसकी है, केबल, कई ना कई पे टच है, याद रखिए, व वज़से वो खराब हो जाता है, तो ऐसे केस में वो fan से आवाज आती है, तो आपको बस, वो fan को replace करना है, 300-400 रुपए में CPU की उपर का fan आ जाता है, मैंने price बता दी यह आपको, बस अभी आपको बदलना है, तब आप बदलिये, यह थी condition number 10, तो यह तो मैंने conditions और solutions बता द सब्सक्राइब हो, computer यूज कर रहे हो, तो especially जो उसका case रहता है, बार का, उसे खोल के रखिए, ताकि वो cool हो, अगर आप 8-9-9 घंटा computer यूज करते हो, तो at least वो cool उसको हवा मिले, तो वो case खोल के रखो, आप CPU का ऐसे खिचडी में मत रखो कही पे, ऐसे लोग टॉली में अंदर एकदम दबा-दबा के रख देते, तो ऐसे case में उसके life बहुत कम हो थी, क्योंकि वो ज्यादा heat होता है, तो उसे cool होना बहुत ज़री, गरम होता है, गरम नहीं होना देना है, और laptop अगर आपका गरम होता है, तो उस case में आप cooling pad भी खरीच सकते है, जैसी कि मैं अगर आप खरीदना चाहते हैं, तो दिस्क्रिप्शन में मैं Amazon की लिंक आपके लिए छोड़ दे तो आप पकड़ लेना, मतलब आप होहां से ले लेना, मुझे भी थोड़ा सा commission मिल जाएगा, ओके, extra cost तो आपको लगने वाली नहीं है, लेकिन अगर आप खरीदना चाहते लाप टॉप के लिए cooling pad तो आप ज़रूर ले सकते हैं, फिलाल तो यह मैंने tips आपको सारी बता दिये, सारी चीज़े मैंने को बता दिये, कि कौन-कौन से condition में क्या-क्या आपको solution रहने वाला है, वीडियो को like share और comment कर लेना, साथी में मेरे computer courses की link description में दीए, अगर आपको